वेरी वेरी इंबारसिंग आंग के समके पैंटी पढ़ी है और ये फैंटी इनको सद्धियों याद रहेगी और इनको कि स्ट्राइक रेट के साथ बैटिंग कोन करते हैं और पाकिस्तानी बॉलर्स अपने सरजमीन पे खेल रहे हैं अगर्चे क्रिक्रिट तो नहीं हो रही है तकलीफ हो रही है तकलीफ है दुनिया में टेस्ट करकेट क्या हो रही है सिरी लंका भी जीत कर आया इंग्लेंड से कोई आइन इवन बाउंस हुओ मजा नहीं है एंटरंसों का जैक रोली 78 पे आउट हुआ कि नजर तो यहीं आ रहा है क्या पाकिस्तान ये टेस्ट मैज ब तो देखिए इस वीडियो पर अंक किसम के पैंटी पढ़ी है और ये पैंटी इनको सद्यों ही आद रहेगी और इनको क्रिटिस्ट करना भी चाहिए और देना भी चाहिए दोस्तों ये टेस्ट करिकेट नहीं है ये मजाक हो रहे हैं सो कि स्ट्राइक रेट के साथ बैटिंग कोन करते हैं और पाकिस्तानी बॉलर्स अपने सर्जमीन पे खिल रहे हैं अगरचे पाकिस्तान के बैटर्स अगर श्राइन मसूद की बैटिंग देखे 85 कि स्ट्राइक भी खिले मगर नई बॉल के साथ इंगलेंड के बले बास इतना बड़ा पहार रन हमने बना रखा और उनके सामने आए हैं और पहली विकल भी जल्दी कर गई है फिर भी सो की स्ट्राइकर के साथ बैटिंग हो रही है यह बत्तमीजी है यह टेस्ट क्रिकिट नहीं है यह सीध कर बाइस की बात कर रहा हूं जो रावल पिंडी में पहला टेस्ट मैच खिला था अब पाकिस्तान ने मुझे लगता कि उस तरह सा दिखे जाए तो सो और कम किया है क्योंकि आप तुस परस्पेक्टिव में देख रहे हैं कि इंगलन चार सो कर दे हम छेसो प्लस रन किया हो कम असकम करें और फिर उनको बैटिंग की दावद दें I don't know कि हमारे बॉलर्स का भी इतना स्टैमना होगा कि हम दो दिन लगा था डेर दिन बालिंग करने के बाद फिर उनको बैटिंग दे फिर हमारे बॉलर्स बालिंग करें मुझे जात्तों पर लगता है कि पाकिसान को फिल वक्त हाईवे टाइप की ज़रूर्थी कि हमारे बैटर स्टोरी फार्म के अंदर आएं मगर इतनी हाईवे की नहीं कि हमारे बॉलर्स बतारे ठाके जाएं जो पहले से गिरे हों में और गिर चाहें और वाकी ये कबरुस्तान बंजे फास बॉलर्स का खैर दो दिन हैं हुए अभी टेस्ट मैच को तीन दिन अभी बाकी है इस मैच को रिजल्ट औरिंट होना चाहिए खुशी है कि पाकिस्तान जीते मगर कोई भी जीते टेस्ट मैच का मज़ा होना चाहिए ये बुजदली नहीं है कि मैच आपने रड़ा बना दिया पिच और रिजल्ट इना ने कले बच जाए हैं कि मैच का रिजल्ट ना हो ऐसा नहीं है और ऐसा मुझे लगता है कि होगा भी नहीं क्योंकि चोथे पामशे तोस में पिच्छ तोड़ी जरूर चेंज होगी बट ये मतब सोखी स्ट्राइक रेड़ के साथ एक बलेबास खेर रहा है जिसका साथ में जो ओपना राता है उसके उठे पे चोट लगी हुई है वो नहीं खेलने आया एक बलेबास जल्दी आउठ हो गया उसके बावजुद आप उनकी स्ट्राइक रेड़ को उठा के दे 33 नसीम शाह नाइट वाच्मन करके जा रहा है 59 में जिसमें तीन चक्कें बेजा किसने था नाइट वाच्मन जिसने बेजा जिसकी हां शामिल होगी वो जीरो पर आउट होगी है रिज्वान इसको इसको बोलते हैं क्या माइंड सैट है मुझे तो यह समझ में नहीं आ रहा कि 70's में होता था आज दिखा भी रहते हैं रिकॉर्ड कि 10 टेस मैच खेले 10 के 10 ड्रॉफ क्या दुबारा 70's वाली क्रिक्ट लाना चाह रहे हैं आप लोग अफसोस का मकाम है यार दुनिया में टेस क्रिक्ट क्या हो रही है सिरी लंका भी जीत कर आया इंगलेंड से सिरी लं कोई बोलने वाला नहीं है कि अपनी क्रिक्ट को और पीछे लेके जा रहे हो ठर्ट क्लास बैटिंग करिया है ऐसा प्लेयर तो नहीं था क्लास भी बाद उसको बोला गया कि हम हो टेस्ट मैच नहाँ चली हो अराम से आराम रही यार अपने बाज़ों पर यकीन रखो या क् क्रिक्ट खेल लो मिने शजादो मचाएगा ना यही है ना और दूसरे क्रिक्टर शोर मचाएगे लिंग क्रिक्ट तो खेलो अभी क्या लोग ऐसे तालियां बजाएंगे ऐसे बजाएंगे तालियां यह नाखुन से जो क्रिक्ट खेल ले ना तकलीव दे बात है काम मैं बालें लग रही थी बाल लो रह रहा था बाल टर्न हो रहा था जैसे ही इंग्लेंड ने बेटिंग करना स्टार्ट की है कोई बाल आप मुझे बताओ कोई एन इवन बाउंस हुओ मज़ा नहीं है रंजो का मैं सच बात बता हूं यार सामने क्या बॉलिंग लाइनप है यार म 611 बॉल में सौ करें लेकिन नो बेजबॉल अगेस इंडिया यार जुमला क्या कहा था कि जब यह अपना बेजबॉल छोड़ेगा रंजो की मशीन बनेगा अलम्दुलिल्ला सौ करा इंडिया में और जब से अपना स्टाइल पुराने रूटीन में आ गया बेजबॉल तो नहीं खेला ना 169 बॉलो में सौ करवा है ना आप लोग नहीं पाक्षान ही नहीं होंगे इंडियन जो फॉलो करते हैं वो लाजमिक गवा होंगे ड़केट ने करेजी 84 तो गुड़ खेला उससे पहले जैक रोली 78 पे आउट हुआ हर सेशन में पहले सेशन में बनाए 136 रन एक आउट हुआ दूसरे सेशन में अभी तक एक ही आउट है और सौ से जादा रन हो चुके हैं तो क्या हर सेशन में एक एक आउट होगा करकेट पे बात करनी है कल न्यूजिलेंड हारी है ऑस्टेलिया से वोमेंस में चांस होगी है अगर आउस्टेलिया को इंडिया हरा दे तो इंडिया सेमी फाइनल में पहुंच सकता है यह लिखा हुआ था अभी सामने आया तुमने का एटी एक रन से हराया एटी एक पर आउट हुई है साटन से हराया और आज IPL 11 का दूसरा मैच है बंगलादेश से उस पर इंशालला वीडियो बनाएंगे आज है दो जी पाकिस्तान का टेस्ट मैच मुझे लगता है कि चले आज तीसरा दिन हाँ छोड़ दें लेकिन नजर तो यही आ रहा है क्या पाकिस्तान ये टेस्ट पांसो चप्पन रंद करने के बाद कोई हार तो नहीं जाएगा इस वक्त सब यही सोच रहे होंगे न कहीं पर दी मेरिक पॉइंट तो नहीं मिलेगा मिलना चाहिए आए और अस्ट्रिलियन बुलाया ना क्योरेटर क्या टॉप क्लास पिंच बनाई गया कहा था ना सारे ब अभी भी पाकिसान जड़ है कि हम हार ना जाएं स्पीड जो शहीन अफृदी की गिरी हुई है एक सो बत्रीस तेती से उपर इससे बाल नहीं होती और नसीम शागी बाल भी एक सो चाली से उपर जाती नहीं है और यकीन कि ये इंग्लें ने जो है वो पहले रोज इसे रोज के खताब पे चार सो इकानवे रंस जो है रंस ये हैं और उसके जस्तीन ख्लाडी होट है जिसमें जो रूट के ये शानदार 176 रंस शामल है और हैरी ब्रूक ने भी 146 रंस की शानदार इस जो है वो खेली है और पाकस्तार के मिस्ट्री स्पिनर जनाब अबरार आमद को मार-मार कर जो भ उसका बुरा हाल कर दिया है पहले 10s के अंदर अबरार गी है तो कमाल ही कर दिया है इंगन के बेस्ट मैंनों ने वरार आमद को 35 ओवर के अंदर तकरीबन जो है वह एक सो सत्तर रहां से ज्याला जो है वह पड़ चुके हैं पांच की कौनमी आप रार आमद की किसी भी बोदर की यो कानमी है वह चार रहां से नीचे नहीं है यही ज कैसे इंगनेर्ट बैस्ट मैंनों ने वह बैटिक करना शुरू की है तो पिछ में ऐसा जो है वह कुछ भी नहीं था थोड़ी बहुत जो है वह बाल्ग वर्स विंग होना शुरू ही थी लेकर हमारे बॉलर की जो है स्पीड ही इतनी थी एक सो बतीस तीस तीस चोतिस की कि ज नहीं बना पाए पाकसान के खतब करने के लिए और उसकी अबी जो है इसके साथ साही है अमीद करते हैं पाकिसान इस टेस्ट को जो है वो बचाने में काम्याब हो पाएगा या नहीं हो पाएगा क्योंकि अभी तो पाकिसान को जहाँ हारने के लाले पड़ चुक्किया है क्योंकि इंगन जिस तरह से मार रहा है अगर वो कल टी तक भी खेल जाते हैं इस टो worries हो फाकिसान के ऊपर कर देंगे और पाकिसार की टीम जπά है और इस तरह कि या यह रहां कि या व रोग साथ जाता चैन्स को सब्स्क्राइब काते हैं मिलते हैं